जब तक तुम्हारी अपनी इच्छा शेष रहेगी तब तक तुम गुरु की मति से नहीं चल सकोगे। मन के अपने पैरामीटर्स हैं, तुम्हारे पास अपनी सुख बुद्धि है, मन तुम्हारा अपनी सेटिंग करके चलता है, इसीलिए हंड्रेड परसेंट गुरु के अनुसार नहीं चल सकता है। गुरु के अकॉर्डिंग चलने के लिए तुम्हें अपनी सोच को किनारे करना होगा। मन तुम्हारा अभी भी केवल ज्ञान में, गुरु में आनंद नहीं मान के बैठा है। मन तुम्हारा अभी भी संसार में बहुत सुख मान के बैठा है। तुम दोनों तरफ होके चलना चाहते हैं। इधर तुम्हें लगता है भगवान का सुख भी पा लें, उधर तुम्हें लगता है अपने अनुसार चल के, अपनी सेटिंग से चल के हम वो सुख भी प्राप्त कर लें। हर एक का मन ही उसको धोखा दे रहा है, बाहर कोई उसको धोखा नहीं दे रहा है। मन में खलबली बहुत है। हर कोई आ जाता है इधर, समर्पण की बात भी करता है, लेकिन अंदर से डोरी भी ढीली नहीं करता है। अगर अंदर से डोरियां ढीली कर दे तो अभी का भी आनंद में आ सकता है। अभी किसी से भी बात करेंगे तो बोलेगा नहीं आप ही के बच्चे हैं, अब हमारे बच्चे हैं तो उनके फ्यूचर की चिंता हम कर लेंगे। एक बात है, हमारे बच्चे हैं, तुम फिर उनकी फिक्र छोड़ के लग जाओ भगवान के कार्य में, लेकिन नहीं लगते हैं, क्योंकि अंदर जानते हैं हमें करना है, हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा, हमारे करने से ही होगा। ये सब अंदर सूक्ष्म मन में पड़ा हुआ है, जिसको कर्ता भाव भी कह सकते हैं, ममता भी कह सकते हैं, अविश्वास भी कह सकते हैं, समर्पण की भावना ना होना भी कह सकते हैं। ये सब विकार है मन का, लेकिन हम अपने को शब्दों से बहुत सेटिस्फाइड करके बैठे रहते हैं कि ये शब्द से मैंने कह दिया समर्पण, शब्द से मैंने कह दिया ममता रहित होना, मैंने मुंह से बोल दिया कर्ता भाव और शायद हो गया।
जबकि ऐसा है नहीं। अंदर तुमको पता चलता है तुम कहाँ कहाँ आसक्त होके बैठे हैं। अंदर तुमको पता चलता है तुम्हारा मन सारे दिन क्या चिंतन करता है। अंदर तुम जानते हैं तुम किन किन बातों पे उलझते हैं। ये सब तुम्हें अपने अंदर वाले का पता है। ऐसा तुम नहीं कह सकते हैं कि तुम्हें अपनी सुख बुद्धि पता नहीं चलती है। ऐसा तुम नहीं कह सकते हैं कि तुम्हें अपना ज्ञान पता नहीं चलता है। लेकिन मन तुम्हारा उस अज्ञान में भी वर्तने में खुश रहता है। सोचता है भगवान को मैंने थोड़ा सा स्थान दे दिया, काफ़ी हो गया। जैसे इतनी बड़ी कोठी बनाते हैं, भगवान का उसमें एक कमरा नहीं होता है, भगवान का थोड़ा सा स्थान होता है। मान लो किसी ने 500 गज की कोठी बनाई, क्या 50 गज भी भगवान का है उसमें? नहीं है। अभी तुम रहते हैं 200 गज का घर है, 100 गज का घर है, 10 गज भी है भगवान का। अच्छा, पहले तो फिर भी सबके घर में एक शेल्फ में ही चलो मंदिर तो बना रहता था, कम से कम 8-10 प्रकार के भगवान बैठे रहते थे, आरती की थाली रखी रहती थी, इतनी जगह तो थी। अब तो वो भी गया, सत्संग सुन लिया। अब बचा एक गुरु का स्वरूप, वो भी एक कील पे टांग दिया, छुट्टी पाई। भगवान के अधिकार कितना है तेरे घर में? अच्छा चलो स्वरूप की बात भी छोड़ दो, वैसे भी देखो जीवन भगवान का है और भगवान को ये पता ही नहीं तुम कहाँ हैं, कहाँ जा रहे हो, क्या कर रहे हो, सुखी हो दुखी हो, काम के अधीन हो, क्रोध के अधीन हो, भगवान के पास कौन सा हिसाब है? हम तो आप ही के घर में बैठे हैं। अब एक दुकान भी अगर तुम किसी की चलाते हो तो उसको हिसाब तो देते हो नफ़े का, नुकसान का। भगवान के पास हिसाब कहाँ है कि तुम उसके बच्चे हो, उसके अनुसार चल रहे हो। बच्चे बड़े हो जाएं, अभी वो चले जाएं हॉस्टल वगैरह पढ़ने, दिन में चार चार बार फ़ोन करके पूछोगे खाना खा लिया, सेटिंग हो गई, ठीक लग रहा है, बेटा सो के उठ गया है, करोगे ऐसा? नहीं करोगे। करते ही हैं कई लोगों के बच्चे बाहर हैं। भगवान से तेरा संपर्क कितना है? भगवान की याद कितनी आती है? भगवान को तुम माया के कार्यों के लिए यूज करना चाहते हो। भगवान आपका आशीर्वाद बना रहे, किसके लिए बना रहे? भगवान से भगवान को चाहो अलग बात है, भगवान से अपना सुख चाहते हो, मैं जैसा चाहता हूं। मान लो तुम डिवोट भी हो जाओ यहां आके, फिर बोलते हो जैसा हम चाहते हैं हमको उस तरह से दिया जाए। समर्पण की भावना तुम्हारी कहीं भी तो समझ नहीं आती है। और जबकि समर्पण की पहली बात है, जई विधि राखे राम तई विधि रहिए। लोग न्यू ईयर मनाते हैं, पहला दिन शुरू करते हैं। कल भी मैंने किसी को बोला सुबह कि रजामंदी से जीवन शुरू करो, सारा कुछ छोड़ दो, जीवन की शुरुआत करो रजामंदी से, नए साल की शुरुआत करो रजामंदी से कि जो तुद भावे साई भलीकार, तेरा भाना मीठा लागे। अब जब तक तुम अर्पण करोगे नहीं तब तक बात बनेगी नहीं। भगवान तुम्हें चलाएगा, दिशा देगा, तब तो तुम जीवन में कोई अनुभव प्राप्त करोगे। पर जब तुम अपनी बुद्धि के घोड़े ही दौड़ाते रहोगे तो मंजिल तुम्हें कहाँ मिलेगी? अब संत साधु लोग कहते हैं सच नहीं देते हैं, हम कहते हैं नहीं, लोग सच लेना नहीं चाहते हैं। तुम कहो साधु संतों के पास सच है नहीं, है उनके पास सच, बस गलती वो क्या कर जाते हैं, जो पब्लिक चाहती है वो वही देना शुरू कर देते हैं। एक बार हम लोग गुरुजी के साथ थे, कोई संत मिला, बातें बड़ी अच्छी कर रहा था। भगवान ने बोला आपके पास इतना सच है, अगर आप बांटते क्यों नहीं हैं, देते क्यों नहीं हैं? बोला लोग लेना नहीं चाहते हैं। भगवान ने कहा लाखों नहीं लेना चाहते होंगे, लेकिन कुछ निकलेंगे जो लेना चाहेंगे।
सॉलिटेयर होता है, सब नहीं लेना चाहते हैं। ज्वेलरी शॉप पे तो लोग ज़्यादा गोल्ड लेने ही जाते हैं, पर कभी कभार कोई ऐसा भी आता है जो करोड़ रुपए वाला हीरा भी ले जाता है। कोई तो आएगा। आप सच सुनाओ। फिर भगवान ने अपना एग्जाम्पल दिया, बोला हम लोग सच बताते हैं, लोग तो हमारे पास आते हैं, हम तो चीज दिखाएं। संत साधु उस तरफ मुड़ जाते हैं कि जो चीज लोग मांग रहे हैं हम इनको वही देते हैं। अगर ये लोग नहीं सुनना चाहते सच, चलो कोई बात नहीं, हम सच नहीं सुनाते। यही गलती हो जाती है। अब तुम यहां पर भी आते हो, तुम लोग अपने अनुकूल ज्ञान सुनना चाहते हो, तुम गुरु की ड्रिल भी, गुरु की आज्ञा भी वो चाहते हो जो तुम्हें सूट करे, फिर तुम होते हो खुश। और जहां गुरु मन के विपरीत चला दे वहां तुम्हें उलझन होने लगती है। सबकी उलझन यही है, मन के विपरीत ना चलाया जाए। तुम्हें अगर काम में सुख आ रहा है, तुम चाहोगे गुरु काम का विषय ना छेड़े। तुम्हें क्रोध में सुख आ रहा है, तुम सोचोगे गुरु क्रोध ना मांगे मेरे से और जो मर्जी ले ले। हर एक के पास देखो इस तरह की लिमिटेशन है अपने अंदर, और जब कोई व्यक्ति लिमिटेशन रख के चलेगा वो किसी मंजिल पर तो पहुंच नहीं पाएगा। लिमिट रख लेते हो। और यहां पर ऐसे समर्पण करना होता है जैसे तुम्हारी सर्जरी होनी है तो तुम डॉक्टर को पूरा शरीर सौंप देते हैं, वो तो बेहोश कर देता है तुम्हें, कुछ भी कर सकता है। लेकिन विश्वास होता है कि ये हमारा इलाज करके हमें ठीक करेगा। गुरु के पास भी इसी प्रकार का समर्पण चाहिए होता है जहां मेरा मन अपनी चूं-चूं ना करे। चोर के पीछे पड़ी पुलिस, भागा, भागता गया भागता गया, छिपने की जगह ही ना मिले। एक जगह कब्रिस्तान था, उधर घुस गया, वहां कब्र खुदी हुई थी। कब्र में जाके लेट गया, अपने ऊपर मिट्टी डाल ली। पुलिस भी पहुंच गई पीछे पीछे। बोले अचानक चोर गायब कहां हो गया? फिर एक की निगाह पड़ी, बोला देखो ये जो कब्र है ना, यहां तक चोर के पैर के निशान हैं, उसके बाद कहीं निशान नहीं है। हो ना हो कब्र के अंदर है।
अब भाई अंदाजा है कब्र के अंदर हो सकता है, पर अगर खोदें कोई मुर्दा निकल आया, कोई अधगला मुर्दा निकल आया, गलत हो जाएगा। पुलिस वालों ने कहा तलवार डाल के देखते हैं, चोर होगा तो चिल्लाएगा, उसको तलवार लगेगी तो। तलवार डाली गई, तलवार बाहर निकाली, खून से सनी हुई थी, आवाज कोई नहीं आई, हलचल कोई नहीं हुई। मिट्टी हटाई उन लोगों ने, निकल आया चोर, वहीं था। बोला अरे चोर, जब हम तलवार डाल रहे थे या डाली, तूने आवाज क्यों नहीं की? बोला क्योंकि मैं था ही कब्र की शरण में। अब जब मैं कब्र की शरण में पड़ा हूं तो मैं आऊं नहीं कर सकता ना। तो हम भी जब शरण लेते हैं गुरु की, फिर आऊं करने का कोई मतलब नहीं है। अपने मन को समझाओ कि जब तूने शरण गुरु की ली है तो फिर तू अपनी आवाज क्यों करता है, तू अपना दिमाग क्यों चलाता है, तू अपने तरीके से क्यों चलना चाहता है? तुम कभी बैठ के गुरु से ये तो पूछो मैं ठीक चल रहा हूं, कभी पूछो तो सही। तुमने किसी को गुरु माना, समर्पण किया, उससे कभी ये पूछा है कि आप मेरे जीवन से संतुष्ट हैं, आप मेरी रहनी से संतुष्ट हैं, मुझे कहां कहां बदलाव लाना चाहिए, आप मुझे ये तो बताओ। पूछा कभी? तुम्हारा अपना रोना ही नहीं खत्म होता। कोई ना कोई, कोई ना कोई बात तुम्हारे पास सांसारिक है बस। हमको ये नहीं मिला, हमको वो नहीं मिला, फिर हमको ये कह दिया, फिर हमको वो कह दिया, मेरा बाल बच्चा, मेरा गृहस्थ, मेरी माया, इसी में पड़े हो। गुरु का उधर कोई प्रयोजन ही नहीं है। गुरु का प्रयोजन तुम्हारे से है, तेरा उद्धार कैसे हो। अवतार माना जो किसी को निमित्त बना के और धर्म की स्थापना करते हैं। हर एक अवतार का जीवन यही रहा। भगवान कृष्ण ने निमित्त बनाया अर्जुन को, पर असल में क्या किया? धर्म स्थापित किया, अधर्म का नाश किया। जो तुम चुन चुन के एक एक गुरु के पास आते हो, गुरु तुम्हें इस उद्देश्य से तैयार करता है कि तुम निमित्त बनो और धर्म की स्थापना हो जाए, अधर्म का नाश हो जाए।
लेकिन तुम्हारा उद्देश्य कुछ और ही होता है, क्योंकि तुम्हें आदत है अपने सुख में जीने की। अब तेरा मन बार बार अपने ही सुख की कल्पना करता है, मेरे को सुख चाहिए, और तेरा सुख पता नहीं कितनी जगह बटा हुआ है। वो आदमी ने बोला मैं दुखी हूं, गुरुजी आशीर्वाद दो सुखी हो जाऊं। बेटा सुखी रह। अब अगले दिन आया, चाचा मर गया, माँ मर गई, धन कम हो गया। गुरु ने चमाट मारी, बोला तू जो सारी दुनिया से जुड़ा बैठा है, अब तुझ एक के लिए मैं कितने लोगों को ठीक करूं? आशीर्वाद तो तुझे दिया था ना, अब तुम भी आए, गुरु आनंद दो। फिर गुरु कह रहे मैं जैसे कह रहा हूं ऐसे चलो। फिर बीच में इधर मुड़ते हो इधर मुड़ते हो, फिर कहते हो आनंद नहीं है, फिर कहते हो मैं दुखी हूं, फिर कहते हो मेरे मन में हलचल है। क्यों है? Because you want something. दादाजी तो और ऊंची बात बोलते थे, बोला तुम कहते हो मैं दुखी हूं, एक ही कारण है, because you are ignorant, अज्ञानी हो। तेरा अज्ञान तेरे दुख का कारण है, तो अपने अज्ञान के स्वभाव को जीतो ना। आज जहां मनुष्य मन लगा के बैठा है वहां से उसको धक्का तो मिलना ही है, हर एक को पता है, चाहे वो अपना शरीर ही क्यों ना हो। ये भी बड़ा धोखेबाज है। अब बचपन में ये आंखें इतनी तेज होती हैं, गिद्ध जैसी, दूर की चीज भी दिखती है। थोड़ी उम्र बड़ी होती है, दिक्कत होती है, दूर का नहीं देख पाते। फिर एक स्टेज आती है, चश्मा लग जाता है, फिर ठीक दिखता है थोड़े दिन। फिर अभी तुम फोर्टी क्रॉस ना करो, पढ़ने वाला चश्मा अलग हो जाता है। अब पढ़ने का चश्मा अलग है, और इतनी अंधियारा जीवन हो जाता है। सुबह उठ के पहले चश्मा ढूंढते हैं बुजुर्ग लोग, चश्मा चढ़ाए बिना वॉशरूम नहीं जा सकते है। धोखा तो अपने शरीर से भी है, यही धोखेबाज है सबसे बड़ा। और मन तुम्हारा पता नहीं किस किस पे किस किस पे आसरा रख के और सुख की कल्पना करता रहता है।
मेरे बच्चे मेरे को पूछेंगे, मेरा परिवार मेरे को पूछेगा, मेरा फलाना मेरे से ऐसे करेगा। अपने से पूछ लो, तुम अपने बड़ों से कितना बने बैठे हो जो तुमसे लोग बने बैठे रहेंगे। जमाना धीरे धीरे फर्क हो रहा है, लेकिन सुख बुद्धि वो आसक्त करती है। संसार में मनुष्य जिस जिस विषय में आसक्त है उसकी सुख बुद्धि उसके आसक्ति का कारण है। अपनी सुख बुद्धि के कारण फंसा हुआ है। तुम्हें दृश्य से सुख आ रहा है तो तुम दृश्य में फंस गया। दृश्य में फंसने जैसा कुछ नहीं है, पर तेरा सुख है, उसने तुझे बाँध रखा, अटका के रखा। यहां आके भी तुमने अपने तरीके से सुख माने हुए हैं, आ तो गए हो, सुख तुमने अपनी तरह से माने हुए हैं। किसी को पास बैठने में सुख है, किसी को दर्शन में सुख है, किसी को कहीं सुख है, किसी को कहीं सुख है। और गुरु का काम है तुम्हें दर्पण दिखाना कि सुख स्वरूप तू है। तो अपने सुख की कलई बाहर डालता है तो सुख आता है, वरना सुख स्वरूप तो तू है। मुझे आपके संग मजा आता है, आप और तू अलग ही नहीं हो। मजा तेरे अपने अंदर का है, पर कुत्ते वाली बीमारी है। हड्डी खाता है कुत्ता और वो सोचता है हड्डी में रस है, उसके अपने जबड़ों का रस है, वही बीमारी है। यहां भी तुम्हारा मन द्वैत में सुख मानता है, सोचते हो आप में सुख है, आपके पास बैठने में सुख है, आपके दर्शन में सुख है। अगर तेरे भीतर सुख ना हो, आई ना। फर्क ये है तुमने अपने भीतर के सुख को किससे कनेक्ट कर लिया। अब लाइट आ रही है, पावर हाउस से कनेक्ट है घर में तुम्हारा, लाइट आ रही है, वहां से लाइट पावर ऑफ कर दी जाती है सपोज, फिर तुम्हारे घर की बिजली इन्वर्टर से भी जुड़ी हुई है, फिर वो ट्यूबलाइट वहां से भी जलने लगती है जहां कनेक्ट किया हुआ है, वहां से आने लगती है लाइट। तुम अपने मन को जहां जहां कनेक्ट कर देते हो, कनेक्ट कहां करते हो? जहां तुम मानते हो। सुख तो असल तेरे अंदर है, मनौती तुम बाहर कर देते हो, मान लेते हो। स्त्री ने कहा मुझे पति में सुख आया, पति ने कहा मुझे स्त्री में सुख आया।
रात को आती है स्त्री देर से, दो बजे शादी से आए, अरे तुम इतनी लेट आई, डर नहीं लगा? ये साथ थे, ये को पूछो, कहेगा नहीं ये साथ थी, आ गए दोनों बातें करते, पता नहीं चला। सबका अप्रैल फूल नहीं बना हुआ है दुनिया में। तुम जिसके सहारे हो वो तुम्हारे सहारे है, तुम जिसमें सुख ढूंढ रहे हो वो पलट के तुम्हारे में सुख ढूंढे बैठा है। यही तो अज्ञान है। गुरु आंख खोलता है कि अगर सुख तेरे भीतर ना हो, बाहर कहीं सुख नहीं है। पर फर्क क्या है? तूने अपने सुख को कहां कनेक्ट कर लिया, मन को कहां एकाग्र कर लिया, वो सुख वहां से आने लगा। एक छोटा बच्चा है, उसको विषय सुख की पहचान नहीं है। उसका सुख कहां है? उसका सुख है खिलौने में। उसने अपना सुख वहां कनेक्ट कर लिया। पहले मां की गोद में कनेक्टेड था, फिर मां के दूध से कनेक्टेड था, फिर खिलौने से कनेक्ट हो गया, फिर दोस्तों से कनेक्ट हो गया, फिर पत्नी से कनेक्ट हो गया, धन से कनेक्ट हो गया। जहां जहां जिस डाल पे उसने कनेक्शन जोड़ लिया, वहां से सुख अनुभव करना शुरू कर दिया। हम ये कह रहे हैं दस जगह कनेक्शन जोड़ने की जरूरत नहीं, आपसे आप कनेक्ट हो जाओ। ज्ञानी की अवस्था क्या है? आत्मा से आत्मा में संतुष्ट, आत्मा में रमण करने वाला। उसने अपना सुख बाहर ना समझ के अपना सुख स्वयं में समझा है, इसीलिए बाहर किसी की मोहताजी नहीं, दुखी सुखी होने की भावना नहीं है। अब कई चीजों को दुनिया में भी लोग कर्तव्य कर्म कहते हैं, पर कर्तव्य समझ के करें। ऑफिस में जो लोग जॉब करते हैं, ड्यूटी समझ के करते हैं, तो वहां से कोई एक्सपेक्टेंस, वहां से कोई दुख नहीं आता ना। पर जब अपने बाल बच्चों की बात आती है, आप कहते हो हम ड्यूटी समझ के करते हैं, लेकिन ड्यूटी नहीं समझ रहे हो, कनेक्टेड हो। इसीलिए मोह के झटके आते हैं, दुख सुख के झटके आते हैं, उनके पास फेल होने में उलझन होती है, उनके एडमिशन्स के लिए उलझन होती है, उनके हंसने में हंसते हो, उनके रोने में रोते हो, कनेक्टेड हो, ड्यूटी नहीं कर रहे हो खाली। अगर संसार में कोई व्यक्ति ये समझ के रह जाए कि कर्तव्य कर्म शरीर का वो हो रहा है, उसके पास दुख जैसी कोई बात ही नहीं, क्योंकि एक्सपेक्टेंसी नहीं होगी कोई।
पर कनेक्शन है तो एक्सपेक्टेंस है। अब एक टीचर ने बच्चे पढ़ाए, ये पीजीटी टीचर्स हैं, इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे तक पढ़ाती हैं, कॉलेज में लेक्चरार्स हैं, ये लोग पढ़ाते हैं, लेकिन पढ़ा के साइड कर दिए। कौन जाके सब्जी बेचेगा और कौन जाके इंजीनियर बनेगा, कौन कलेक्टर बनेगा, फर्क पड़ता है कोई? नहीं पड़ता ना। पर अपने बच्चों का एक नंबर भी कम ज़्यादा होने में फर्क पड़ता है। ड्यूटी कहाँ हुई? मोह हुआ सीधा सीधा, इच्छा हुई सीधी सीधी। अब प्रॉब्लम आपकी ये है, आप आए तो अकेले संसार में, जाओगे भी अकेले, लेकिन बीच में इतना झमेला पाल लिया है, एक दिन भी सुख का नहीं बीतता। ढंग से सुख का एक दिन बीत जाए, पॉसिबल ही नहीं हो पाता, क्योंकि इतने झमेले पाल लिए अपनी जान को, है कुछ नहीं। अभी प्राण शांत हो जाए तुम्हारा, नहीं चालस तेरे साथ धना, अरे तो क्यों लिपटाए मूर्ख मना। धन खाली पैसा नहीं समझना, पर किसी भी प्रकार की माया संग तो चलेगी नहीं। लेकिन कनेक्ट इतना होके बैठे हो कि अपने आप को ही अशांत करते रहते हो, करते रहते हो, दुखी होते ही रहते हो, सारा दिन दिमाग में बोझ है। आनंद क्यों नहीं? टेंशन ही बहुत है तुम्हें। बच्चा भी एक रूठ के रोटी ना खाए, माँ के अंदर रोटी नहीं जाएगी, फिर दस बार कमरे में जाएगी, मनाएगी, अच्छा बता ये बना दूं, ये बना दूं, ये बना दूं। कितनी मुसीबत है। अभी छोटे होते थे ना हम लोग, जो घर में बनता था सो ही खाना, फास्ट फूड का तो जमाना ही नहीं था, और सब्जी में भी नखरा नहीं था, जो सब्जी घर बनेगी वो सबको खानी है। आजकल बच्चे आते हैं ना यहाँ पे हमारे पास, इतने चूजी हैं, ये सब्जी तो हम खाते नहीं, ये तो खाती हमें वॉमिटिंग हो जाती है। एक दो को ज़बरदस्ती खिलाया एक चम्मच, वहीं उल्टियाँ करनी शुरू कर दी। लो भाई, किसका परिणाम है? माओ की ममता का परिणाम है। ऐसे बच्चे जीवन में कहाँ सफल होंगे? राजकुमार राजकुमारियां फूल सी बना के रख दी, अब ये बच्चे कहीं सफल नहीं होने के। दुनिया में जहां जाएंगे इतनी पैम्परिंग तो मिलेगी नहीं। हॉस्टल जाएंगे कौन पैम्पर करेगा? बीवी आएगी वो बैठ के पैम्परिंग करेगी ऐसी। तुम्हारे मोह ने बिगाड़े लोग, पर इस बिगा इस मोह में तुमको सुख लगता है। तुम देखो कई बहुएं आके सास को लेना देती, आपने क्या सिखाया इनको, ढंग से खाना तक नहीं सिखाया, ये नहीं सिखाया।
पर माओ को फर्क नहीं पड़ता, उसको लगता है मेरे कॉलर अप हो रहे हैं इसमें। मैंने अपने बच्चों को बड़ा ऐसे रखा है, मैं घर से बाहर पैर नहीं रखती थी, मेरे बच्चे छोटे थे, मैं ऐसे पालती थी, मैं ऐसे, बच्चा मेरा मुंह से निकाले बना के देती थी, तो अब बच्चे को आदत ही नहीं ना। बिगाड़ कहां से आया? तेरी ममता से आया। पर इस नालायक ममता ने तुझे सुख दिया उस समय, अपने सुख के पीछे तूने बच्चा बिगाड़ दिया। और कहते हैं मां की ममता बड़ी निष्काम होती है, निस्वार्थ होती है, कहीं नहीं। सबसे ज्यादा मतलब ही मां होती है, क्योंकि उसको सुख मिलता है। और तुम बचपन से वो कहानी सुनते आए हो, कलेजा ले गया माँ का, फिर भी माँ पूछती है चोट तो नहीं लगी। वो बेटे के काम आया ना कलेजा, इसलिए उसमें भी उसका सुख है। चल मेरे बेटे को तो अपनी पसंद की बीवी मिल रही है ना, ले जाए मेरा कलेजा। ये सारी औरतें कलेजे देती हैं, कौन सी नहीं दे रही? एक बता दो जो ये कलेजा ना दे रही हो। अच्छा बेटा तुम सुखी रहो, हमें छोड़ जाओ, बेशक जाओ अपने घर में रहो। अच्छा बेटा हम चले जाते हैं घर छोड़ के, तुम लोग रहो खुशी से। सारी माएँ कलेजा दे रही हैं, कौन सी नहीं दे रही? मोह जहां जिससे रख लो, कलेजा तो चीर के देना ही पड़ता है, डिमांड ही उनकी यही है। लेकिन ये कलेजे देने वाली कुर्बानियों के पुल नहीं होती हैं, मोह के मारे होते हैं। जिनके प्रति मोह होता है उनके प्रति त्याग में भी मन सुख समझता है। इतना देवरानियों जेठानियों से, सास से लड़ाइयां करके सेट लेंगी, चीजें लेंगी, पर आगे अपनी बेटियों को देने में मोह नहीं व्यापता। भाई देवरानी पहन लेती, कितनी लड़ाई की तूने इस सेट के लिए, नहीं मेरा मेरा अधिकार है, मेरे को दो। फिर अपनी बेटी को दे दिया। मोह वाले के लिए इंसान कुर्बानी भी कर जाता है, लेकिन उस कुर्बानी को त्याग मत समझना, वो तुम्हारा सुख है। तुमने अपने सुख के एवज में कुर्बानी की, तुम्हें सुख मिला उससे। फॉरेन में सेटल हो जाएं, अलग घर लेके रह जाएं, तुम्हें पूछें भी ना, बेटे को फोन करेगी दफ्तर में, चल कोई बात नहीं, तेरी बीवी नहीं आने देती, कोई बात नहीं, तुम खुश बेटा, तू खुश है ना, आपस में राजी हो ना, मेरा आशीर्वाद है, सुखी रहो सुखी रहो। ये मोह है नहीं है? कितनी गंदी ममता है अंदर।
पर यही है अविचार के कारण क्या होता है, अपने आप को निष्कामी भी मानते हैं, बड़ा त्यागी बाबा भी मानते हैं, मैंने जीवन में बड़ी कुर्बानियां की हैं, बिना ज्ञान के तुमने कुर्बानी कर ली, बड़ी महान है, रोती का है फिर? क्योंकि कुर्बानी मोह में आके की थी, कोई कुर्बानी की भावना नहीं बनी थी, मोह में आके कुर्बानी की थी। अंतर तो ये मन फिर कभी-कभी तुम्हारा यहां भी दिखाता है, मैं भी तो इतना मिटता हूं, मैं भी तो कॉम्प्रोमाइज करता हूं। तुम्हें जितना सुख मिलता है तुम उतना मुड़ते हो, उसके आगे तुम गुरु के पास भी नहीं मुड़ते हो। अनुभव कर लेना इस बात को, चाहो तो लिख के ले जाओ डायरी में। तुम यहां भी उतना मुड़ते हो जितना तुम्हें सुख मिलता है। अगर तुम्हें सुख ना मिले तुम गुरु को छोड़ के जाने में भी देर ना करोगे। अगर गुरु तुम्हें तुम्हारे मन के विपरीत आज्ञा दे दे, तुम भाग खड़े होंगे, गुरु को गलत कह देंगे, मन को नो नहीं कर पाएंगे। गुरु क्यों कहता है मैं अभी एतबार नहीं कर सकता किसी पर, तेरे मन पे एतबार नहीं कर सकता। वो जानता है मन तुम्हारा ऐसा ही है, ये अपने सुख के पीछे। एक लड़की शादी करके आती है, मायके में आके इतना कुर्बानी का पुल ससुराल में बन गई, जिस मायके में 25 साल रही उधर मुड़ के भी नहीं देखती, आएगी थोड़ी देर चली जाएगी। क्या मिला? अब उसका सुख का केंद्र बदल गया। जो सुख पति से मिल रहा है वो तुमसे नहीं मिल रहा था, अब उसको पति प्यारा हो गया। फिर बच्चे हो गए, अब उसको बच्चे में सुख मिल गया, पति की भी वैल्यू कम हो गई। पति पिटते मिलते हैं कई बार बच्चे होने के बाद, मेरे ध्यान ही नहीं रखती हो, ये ही नहीं करती हो, लड़ाइयाँ होती हैं, क्योंकि वो बच्चे को देख रही है, रोटी भी ढंग से नहीं दे पाती, उठा के खा लो, पड़ा तो है वहाँ पे सब कुछ, नज़र नहीं आता आपको, कभी चाहे खुद बना के पी लो, झगड़े शुरू। वो हैरान होता है, कहाँ तो मैं अगर दफ्तर से आके अपने शूज़ भी रखने जाता था तो लड़ाई हो जाती थी, नहीं आपके जूते मैं उठाऊंगी, चप्पल मैं ला के दूंगी, बाथरूम में टावल मैं रख के आऊंगी, और अब तो मांगने के बाद भी गाली मिलती है। वो बेचारा हैरान होता है। हैरानी की बात नहीं है, उसको हम सॉल्यूशन बता रहे हैं। क्या हुआ है? अगली का केंद्र बदल गया है सुख का। अब तुमको यूज कर लिया उसने, तुमसे ले लिया जो सुख लेना था, अब उसको मिल गया बच्चा, अब उसको उस बच्चे में सुख आ रहा है, नया खिलौना, नया टॉय आ गया, अब उसका मन उससे लग गया।
ऐसे इंसान का केंद्र बदलता है सुख का। और सुख का केंद्र क्यों बदल रहा है? स्वसुख के लिए। टोटल बात ये, इंसान अपने सुख में जीता है, किसी के लिए नहीं जीता। इंसान अपने सुख में जीता है, अपने सुख को प्यार करता है, कोई किसी को प्यार नहीं करता। गुरु से भी सुख मिल रहा है तो गुरु प्यारा लग रहा है, ना मिले गुरु से सुख फिर प्यार करके दिखाओ। हर समय गुरु तुम्हारे मन का विरोध करे, फिर प्यार करके दिखाओ, फिर मन चलने लगता है। उदासी आ जाएगी, कभी लगेगा इनको पता नहीं चल रहा क्या, कभी लगेगा अच्छा दूसरे को प्यार करते हैं, कोई ना कोई कोई ना कोई खिटपिट खिटपिट मन में शुरू हो जाती है। किसको प्यार कर रहे हो? अपने सुख को। पति कहता है मैं पत्नी को प्यार करता हूं, नहीं, अपने सुख को प्यार करता है। पत्नी से सुख मिल रहा है इसलिए पत्नी को प्यार करता है। समझो सुख ना दे, फिर कहेगा मायके चली जा, फिर कहेगा निकल जाए यहां से। समझो पत्नी मर जाए, फिर दूसरी ले आएगा, गम में तो बैठा नहीं रहेगा, दूसरी ले आएगा। कैसे? क्योंकि अपना सुख प्यारा है। स्वामी राम तीर्थ ने बताया, एक जगह वो खड़े थे, घर में आग लग गई। पत्नी ने पड़ोस की दुकान से फोन किया पति को या पड़ोसियों ने किया, जल्दी आ जाओ, घर में आग लग गई है। दौड़ा भागा, घर पहुंच गया। पत्नी बाहर खड़ी थी, शुक्र है चलो ये बच गई। पत्नी ने कहा हमारा बच्चा अंदर रह गया, छोटा बच्चा छह आठ महीने का, वो अंदर रह गया। सबके आगे हाथ जोड़ने लगा, कोई मेरे बच्चे को निकाल दो, कोई मेरे बच्चे को निकाल दो, मैं सारी जीवन की कमाई देने को तैयार हूं, कोई मेरे बच्चे को निकाल दो। लोग हंसने लगे, बोला तू इतना कुछ करने को तैयार है, जाके अपने बच्चे को खुद निकाल ला। कहता है मैं, मुझे कुछ हो गया तो? बीवी को कहता है कोई बात नहीं, हम दोनों सलामत हैं, बच्चा तो और भी हो जाएगा, छोड़। रामतीर्थ उधर खड़े थे, उन्होंने कहा मेरे को निष्कर्ष समझ में आया, मनुष्य सिर्फ अपने सुख को प्यार करता है, स्वयं को प्यार करता है। अब अपने सुख के लिए किसी को प्यार करता है तो कहता है मैं तेरे को प्यार करता हूं।
असल में प्यार वो अपने सुख को ही कर रहा, कोई किसी को प्यार नहीं कर रहा। गलत फहमी है। माँ बाप कहते हैं हम बच्चे को प्यार कर रहे हैं, नहीं उनके अनुसार चलते फिर गुस्सा क्यों आता है? अच्छे नंबर नहीं आते तो गुस्सा क्यों आता है? सफल नहीं होते परेशान क्यों होते हैं? सुख जोड़ लिया है ना उनके साथ अपना। हर माँ बाप को आप देखो बड़े संस्कार देने की कोशिश करते हैं, ऐसे दिमाग में विचार डालते हैं कि बच्चे हमारे ही अंडर में रहें। इस चक्कर में कई बच्चे तो बुद्धू भी बन जाते हैं। जहाँ माँ बाप का जरा ज़्यादा ही वो रहता है ना दबदबा, बाहर दुनिया से इंटरेक्ट नहीं करते, तो बच्चे बुद्धू बन जाते हैं, अकल ही नहीं होती उनको। फिर हालांकि माएँ ये कहती मेरे बेटा सीधा बहुत है, सीधा नहीं है, तूने उसको पनपने नहीं दिया, तेरे मुंह ने खिलने नहीं दिया, बाहर की हवा नहीं लगने दी, कहीं बिगड़ ना जाए। अब ऐसे बच्चे या तो आजीवन मूर्ख रह जाते हैं, बीवी की भी खाते हैं मार, सफल कहीं नहीं होते, या फिर जिस दिन उनको अचानक हवा लगती है, देखो स्कूल टाइम तक माएँ काबू रख लेती हैं बच्चों को, फिर भी कॉलेज में जाते ही अचानक हवा लगती है ना, समझ ही नहीं आता ये हमारा बच्चा है। चेंज, परिवर्तन, जितना तुमने दबाया वो उतना खुल के जीना चाहता है, जितना तुमने पकड़ा अब वो उतनी आज़ादी चाहता है। बैलेंस तो सबके जीवन में, लेकिन हम अपने ही मोह के कारण बैलेंस नहीं बनाने देते, इम्बैलेंस करते, क्योंकि हमको इसमें सुख आता है। इंसान की एक प्रकृति है, सबको अपने पीछे घुमा के खुश होता है। शादी होती है लगता है पति मेरे पीछे घूमे, बच्चे होते हैं मामा पेट बने, चाहे शादी भी हो जाए ना तो भी माँ का मन यही होता है मेरी सुने, तभी तो बार बार कहती है जोरू का गुलाम हो गया, जो वो सिखाएगी वही करेगा। क्यों बोलती हैं? क्योंकि वो चाहती थी मेरा गुलाम रहे, मामा पेट रहे, पत्नी का ना बने तो लाई क्यों फिर, शादी ना कराती ना, कुआरा बिठाए रखती, तेरा ही बना रहता। और फिर अब उसको पत्नी में तेरे से ज्यादा सुख मिल रहा है, क्यों बने तेरा? हर कोई सुख का गुलाम है। देख शादी नहीं हुई थी मम्मी मम्मी करता था, अब तो उसी का नाम लेता है, मम्मी तो जबान पे आता ही नहीं।
जब तक उसकी मांग उन सुखों से थी जो तू दे रही थी, तेरा नाम आता था, मम्मी मम्मी करता था, पापा नहीं करते। पापा ने क्या, पापा ने ज़्यादा ज़्यादा डांट लगा देनी है, पैसे तेरे से मिलने, चोरियां तूने छुपानी, बना के तूने खिलाना, उसकी चोरी में तू ही हिस्सेदार थी, तेरे से ही सुख आ रहा था। इसीलिए पापा पापा नहीं करते बच्चे, मम्मी मम्मी करते हैं। फिर पत्नी आ गई, अब जो सुख पत्नी से मिला लो तेरे से तो कभी मिला ही नहीं, वहां चल दिया वो, अब तू देखती रह। बस जब से वो आई है हर टाइम उसकी बात करता है, उसकी बात, हर टाइम कमरे बंद हैं, हर टाइम अंदर पड़े हैं, टीवी देख रहे हैं, सुनता नहीं, दस आवाज़ें लगा दूं। यही था, एक आवाज़ देती थी, भागता आता था, आवाज़ें देती रहूं, सुनता नहीं। अब क्यों शौक है इतना? इतना शौक कहां से पैदा हो गया? इच्छा से, क्योंकि तुमने शुरू से इन्वेस्टमेंट करी कि बड़ी होके इस एफडी को भुनवाऊंगी, लेकिन वही हो गया, भंवरे ने खिलाया फूल, फूल को ले गया राजकुंवर। यही हालत हो गई। फूल तुमने खिलाया, जब तक खिला, जब तक सुख देने का वक्त आया, राजकुमारी आ गई एक और, फूल लेके गायब। अब तू देखती रह, तुझे सुगंध भी ना मिली, गुलकंद भी ना मिली, कुछ ना मिला तुझे। यही शौक है। का, क्या शौक है तुम बताओ ना। तुम खुशी से तुमने शादी कराई, खुशी से तुम बहू लाए, सब काम तुमने खुशी से किया, उसके बाद अचानक क्या हो गया कि तुम अपना विचार बदलना भूल गए। हुआ तो यही, तुम अपना विचार बदलना भूल गए। अब तुम्हें सुख किसमें समझना था कि वो सुखी रहें, तुमको इसमें सुख समझना था, पर तुम अपनी टांग बीच में अड़ा के रखना चाहते हो, उसमें सुख समझते। यही दिक्कत है मनुष्य का मन यह है और कुछ नहीं। एक स्टेज पे आके प्रेम को निष्काम होना होता है। वैसे तो प्रेम माना ही निष्काम है, चलो फिर भी तुम चलते हैं कहीं, तुम्हें भी सुख मिलता है, पर एक अवस्था आनी चाहिए जहां प्रेम निष्काम होने में सुख समझे, देने में सुख समझे, लेने में नहीं।
जैसे लड़की के माँ बाप हैं, कन्यादान में सुख समझते हैं, उनको बहुत ऊंचा दर्जा दिया जाता है। जो कन्यादान करते हैं माता पिता, कि वो कन्यादान करके अब किसमें सुख समझते हैं, बेटी अपने घर में सुखी रहे। भले कई बार मायके वालों से दामाद नहीं रखना चाहता, कुछ होता है, तो भी बेटी को कहते हैं तू सुखी है ना घर में। ये प्रेम निष्काम कि अगले अब अपने में सुखी रहे, हमने अपना फर्ज किया। लड़के के माता पिता को भी होना चाहिए, तुमने शादी करा दी सबका, अब वो सुखी रहे, प्रेम निष्काम हो जाए। गुरु के पास आते हो, भक्ति निष्काम हो जाए। अब शुरू में आते हो, अच्छा तुम्हें भाव होते हैं, मन में उमंग तरंग होती है, गुरु से भी मन चाहता है, गुरु हर तरह से भरपूर करता है हमें, साथ भी देता है, साथ बिठाता है, साथ खिलाता है, घुमाता है। जहाँ सत्संग जाना है, अच्छा तुम भी चलो, भले हमारी गाड़ी में बैठ के भी चलो, तृप्त करता है। एक समय आके तुम्हें निष्काम हो जाना चाहिए, देने में सुख समझो, उनकी मर्जी में अपनी मर्जी में लाओ। तेरे जैसे और भी तो आएंगे, उनको भी तो वो देंगे। जो प्रेम निष्कामता की तरफ नहीं बढ़ रहा, वहां प्रेम का अर्थ समझा नहीं गया। प्रेम इतना निष्काम होता है, वो कहता है जो सुख मुझे मिला सबको मिले। प्रेम इतना निष्काम होता है, वो चाहता है। देखो दुनिया में फर्क है, दुनिया में लोग क्या कहते हैं, प्रेम कैसा हो, एकाधिकार की भावना वाला। भाई पत्नी कहेगी पति पर मेरा एकाधिकार हो, बुढ़ापे तक भी शक खाएगी, किससे बात कर रहे थे, किसका फोन आया था, चोरी चोरी मोबाइल भी देखती हैं। एक आदमी ने रात को दो बजे अपने गुरुजी को फोन किया। गुरुजी उठ बैठे, बेटा सब ठीक तो है? कहता है गुरुजी मैंने देखा पत्नी पास सोई हुई है, उसके चेहरे पर इतनी किरणें फूट रही हैं, इतनी चमक, इतनी दमक। वैसे तो उसने फेस ढका हुआ है चादर से, पर अंदर से इतना प्रकाश आ रहा है, मेरे को अच्छा भी लग रहा है, डर भी लग रहा है। गुरुजी क्या है ये? उसके अंदर कोई दैवीय शक्ति आ गई है, कुछ उसकी समाधि लग गई है, क्या हो गया है?
गुरुजी बोले, नालायक, तेरा मोबाइल चेक कर रही है, देख तेरा मोबाइल कहाँ है। वो अंदर चादर के तेरा मोबाइल चेक कर रही है, किसका मैसेज, सारा दिन किससे बात हुई, क्या हुआ, कोई दैवी शक्ति नहीं आ गई, कुछ समाधि नहीं लग गई उसको। वो रात को उठ के ये काम करती है। मतलब बुढ़ापे तक भी शक चलता है, होता है नहीं होता है। एकाधिकार, मेरी सिवाय कहीं देखे नहीं, मेरे सिवाय कुछ करे नहीं, माँ आवाज़ लगाए तुरंत ना उठ के जाए, मेरे को पूछे पहले मैं हुआ हूँ, एक मिनट मम्मी बुला रही हैं, है ना, एकाधिकार। लेकिन सत्संग में आके हम लोग क्या सीखते हैं या कैसी भावना बननी चाहिए? यहां मन करता है सबको पकड़ के गुरु की शरण में डाल दें लाके। यहां नहीं मन करता खाली मुझे मिले, यहां लगता है सबको मिले। प्रार्थना करते हैं, सबको मिले तेरी रहमतें, सबको मिले तेरी बख्शिशें, हर चेहरे पर रौनक रहे, दावा ना कोई उदास हो। प्रेम निष्काम हो जाता है, उस दिशा में चलता है वो। मैंने लिया अब सबको मिले, मेरी मेरी चले नहीं, भगवान पर सबका अधिकार है, सबको मिले, भगवान का प्यार सबको मिले। भगवान की तो भावना है ही कि राधा को भी प्यार करूं वैसा ही प्यार कुब्जा को भी करूं, लेकिन राधा अवरोध ना उत्पन्न करे, रुक्मणी अवरोध ना उत्पन्न करे। भगवान तो सबके लिए, सोलह हजार के लिए। उस समय सोलह हजार शरण आई तो भाई ये नाम आ गया सोलह हजार एक सौ आठ। पर जितने शरण आ जाएं भगवान तो सबका, भगवान पर सबका अधिकार है। जैसे मेरा मन है, मेरा प्यार है, मेरा अधिकार है, मेरे को लगता है वो मेरे, सबके मन में ही तो यही होगा ना। बल्कि प्रेमी हृदय सबके प्रेम को जानता भी है और सबके प्रेम की कदर भी करता है, सबके प्यार को वैल्यू देता है वो, और कोशिश करता है अगर हमारी तरफ से भी किसी की मदद हो जाए कि उसके भाव पूरे हो जाएं, उसको भगवान का प्यार मिल जाए, प्रेमी उसके लिए भी प्रयासरत रहता है। ये नहीं कि सकाम होके जिए। तुम्हारा प्रेम सकाम क्यों हो जाता है? क्योंकि तुम सेल्फ सेंटर्ड हो जाते हो। मुझे ही मिले, मैं ही जैसा चाहता हूं, मुझे जैसा अच्छा लगता है, मेरे को जैसा ठीक लगता है। तुम्हारा मन इस दिशा में बहुत चलता है। इस दिशा में मत चलो।
स्ट्रांग होकर के चलो, मन का विरोध कर सको। मन तुम्हें बार बार कमजोर बनाता है, क्योंकि अपने तरीके से बात चाह रहा है सारी। जैसा मैं चाहता हूं, जैसा मैं सोचता हूं, जैसा मुझे अच्छा लगता है, नहीं, भगवान को जैसा अच्छा लगता है। क्या हुआ फिर? भगवान कहते थे समझो आज तुम्हें गाड़ी से उतार के दूसरे को बिठा लिया, तो कभी तुम्हें भी तो ऐसे बिठाया होगा ना किसी को उतार के, क्या हुआ फिर? कोई बड़ी बात नहीं। किसी को समय दिया, अच्छा कभी तुम्हें भी तो एकांत में समय दिया, तुमसे भी तो मेहनत की है, तुम्हारे लिए भी तो सोचा है, तुम्हारा मन रखने के लिए भी कभी कहीं चले होंगे, कभी तुम्हारे घर आए होंगे, कभी तुमने कुछ बनाया होगा, भोग लगाया होगा, मन है नहीं है, तुम्हारे लिए भी तो स्पेशल किया ही होगा ना कभी। तो आज किसी के लिए किया तो क्या हो गया? सबसे बड़ी बात है, घायल की गत घायल तो जानता है ना। मीरा को जेलसी नहीं है किसी से, राधा को फिर भी है, मीरा को नहीं है। क्यों नहीं है? मीरा जानती है प्रेम में कैसी तड़पन है, मीरा जानती है प्रियतम को पाना कैसा होता है। वो इन राग द्वेष का शिकार नहीं हुई। उसने कहीं राधा के लिए, रुक्मणी के लिए कोई भजन में कोई बात ही नहीं लिखी। उसका प्रयोजन ही कृष्ण से, और पता है कृष्ण तो है सबका प्यारा, पर राधा को समझाना पड़ा, अरे मन ही मन क्यों जले राधिका, मोहन तो सबका प्यारा है, मोहन तो सबका प्यारा है। और इतना दिल बड़ा करना ही पड़ेगा, तब भगवान के साथ चल भी पाओगे। अगर तुम ये सोचो भगवान खाली मेरा होके रहेगा, तुम भगवान के साथ कभी सेट ही नहीं हो पाओगे। कभी भगवान के साथ चलते हुए ये तो बात दिमाग में रखना ही मत कि वो खाली मेरे हैं। ऐसे प्यार में बोलो मेरे हैं, अच्छी बात है, पर एकाधिकार बाहर से जमाने की कोशिश मत करना, क्योंकि वो सबके हैं। जैसे तेरे लिए आए हैं सबके लिए आए हैं, जैसे तुझे भरपूर कर रहे हैं उनको सबको भरपूर करना है, जैसे तेरे मन की भावनाएं हैं सबके मन की भावनाएं हैं, जैसे तूने उनको वरा है ऐसे सबने उनको वरा है। ये भी तो बात है। हमारे अपने अंदर इतनी उदारता, निष्कामता, खुलापन, ये सब होना चाहिए।
वरना हमारा मन फिर यहाँ पे भी उलझा ही रहेगा। आनंद होने के बजाय फिर हमें उलझन होगी, फिर हम अपने तरीके से ही चाहेंगे, अपने तरीके से चलना चाहेंगे, दूसरों से कंपैरिजन करेंगे, ये तो ऐसा, मैं तो ऐसा नहीं, ये कोई बात ही नहीं। फर्क है, सब बातों का फर्क है, सबकी प्रारब्ध का फर्क है, सबके भावों का फर्क है, गुरु का सबको देने का तरीका फर्क है। एक बात तो हो ही नहीं सकती। अब जहां गोपियों को रास करने ले गए, अब राधा बोले खाली मेरे साथ ही रास करो, नहीं, रास तो उनका सबके लिए, जो उनके प्रेमी हैं, जो उनको समर्पित हैं, उन सबका रास में अधिकार है। ये नहीं हो सकता कि एक का अधिकार हो खाली, सबका अधिकार है, क्योंकि भगवान सबके हैं। मन कभी-कभी दूसरों से कंपैरिजन करने लगता है, ये तो पास बैठा है, ये तो ऐसा है, तो तुम भी योग्य बनो, प्रकृति तुम्हें भी पास बैठा देगी। हमारी एक तो अजीब बात क्या होती है, हम बाहर से जिद करना चाहते हैं, बाहर से एक्शंस करना चाहते हैं, बाहर से दूसरों की तरह बनना चाहते हैं, और हम तुम्हें एक बात बोलते हैं कि योग्य बनो, प्रकृति तुम्हें योग्यता देगी। You only deserve, need not desire. Desires मत रखो, इच्छा मत रखो, you only deserve. योग्य बनते जाओ। एक ईंट मंदिर में लगने योग्य है, उसको गली में कौन पड़ा रहने देगा? पहुंच जाएगी, किसी मंदिर में लग जाएगी वहां। तुम भी योग्य बनो। अब पुरुषार्थ हमारा योग्य बनने की तरफ होना चाहिए, ना कि पुरुषार्थ हमारा दूसरों से कंपैरिजन की तरफ होना चाहिए। कंपैरिजन में तो गलत हो जाएगा। योग्य बनो। गुरु जहां से बात करता है वहां से कैच करो। अब तुम दूसरे को देख के थोड़ी चल सकते हो।
एक आदमी ने अपना स्कूटर रिपेयर कराया मैकेनिक से। मैकेनिक ने बड़ी मेहनत की, पुर्जे ढूंढ के लाया, कुछ किया। देखा उसने पूरा दिन बड़ी मेहनत की मैकेनिक ने। तीन चार बजे तक स्कूटर रेडी कर दिया। बड़ा खुश हुआ। जो उसने पैसे मांगे वो तो दिए, साथ दो हजार और दिए। बोला साहब ये किस लिए? बोला आज बीवी को पिक्चर दिखा लाना, कुछ खिला भी आना। सात बजे अचानक घंटी बजी उसके घर की, जो स्कूटर वाला था। दरवाजा खोला, देखा वही मैकेनिक साफ सुथरा नहा धो के कपड़े वपड़े बढ़िया पहन के आया खड़ा था। बोला हाँ भैया क्या हुआ? बोला कुछ नहीं, बीबी जी को लेने आया। उसने जो कहा बीवी को घुमा लाना, तो उसके घर पहुंच गया कि तेरी बीवी को ले जाऊं, घुमा लाऊं, पिक्चर दिखा लाऊं, खाना खिला लाऊं। तो जहां से बात कहीं नहीं समझाना, जो तुम्हारे लिए कहा नहीं समझाना, तुम फिर दूसरे के पीछे, ये ऐसे करता है मैं ऐसे करूं, ये ऐसे करता है मैं ऐसे करूं, ऐसे लोग। अब सवेरे उसको जितना प्यार आया मैकेनिक पे, अब अब उतनी मार मारेगा उसको, अब उतना क्रोध करेगा उसके ऊपर कि नहीं करेगा। तो तुम्हारा मन क्या करता है? गुरु कहता है योग्य बनो। तुम्हारा मन दूसरों की नकल करके गुरु को योग्यता दिखा के और गुरु से रिवॉर्ड चाहता है। वही वाला मैं जैसा चाहता हूं, जैसे आपने उसको प्यार किया, जैसे आपने उसको पूछा, वो तो गलत है। अब तो उतनी मार खाओगे तुम। कई लोग खाते हैं, हमारे पे हमेशा गुस्सा हो जाते हैं, हमें ही हमेशा ऐसे डांट के जवाब मिलता है, मिलेगा। अब वो क्या करे उसका? वो उसकी बीवी को लेने आ गया, भेज दे, मैंने ही पैसे दिए थे, ले जा पिक्चर घुमा ला। उसका तो मतलब था अपनी बीवी को घुमा के ला। गुरु का क्या मतलब है? अपने को योग्य बना, अपने को ठीक कर, नकल ना कर किसी की, दूसरों जैसा मत बन, सत्संग में भी किसी की टोपी मत पहन। गुरु का मतलब तो समझो। तुम कहां से कहां चल देते हैं, कहां से कहां निकल लेते हैं। यही अज्ञान है।
राइट बात को समझ के और अपने को ढालो। तुम मुड़ने आए हो, मोड़ने आए हो, तुम्हें यह भी नहीं पता। गुरु के पास तुम आए, तुम मुड़ने आए हो ना, पर तुम्हारा मन उनको भी मोड़ने का होता है। वो हमें समझें, तुम उन्हें समझो, वो तुम्हें समझें। और तुम्हारे में समझने लायक है क्या? एक तेरे पास अहंकार है, एक तेरे पास स्थूल बुद्धि है संशयों से भरी हुई, एक तेरे पास मन है जो एकाग्र होता कभी नहीं, दस दिशाओं में भटकता है। क्या है तेरे में समझने लायक? चलो एक बार तुम खुद बता दो तुम्हारे पास ऐसा क्या है जिसको गुरु को भी समझना चाहिए। सारा समय तुम्हारा रोना होता है, हमें भी समझा जाए, गुरु भी तो हमें समझे। तो बताओ क्या समझना है तुम्हारे पास, क्या है जिसको समझना है बताओ। एक चीज तो बताओ ना काम की, जिसको चलो हम समझने की कोशिश करते हैं। है कुछ? कुछ समझने योग्य है तुम्हारे पास जिसको गुरु समझे, या तुम्हें गुरु की समझ से अपनी समझ को सही करना है? मालूम तो तुम्हें यह भी नहीं, बहुत होशियार बनते। हमारे प्यार को समझा जाए, प्यार को समझ के ही तो यहां बिठा रखा है। लेकिन प्यार के अलहड़पन को गुरु नहीं समझेगा, उसको मैच्योर करेगा। ये मूर्ख तुम हो, तुम प्यार नहीं समझाना चाहते, प्यार का अलहड़पन स्वीकार करवाना चाहते हो। प्रैक्टिकल लाइफ और थ्योरेटिकल लाइफ में फर्क होता है। पिक्चरों की जिंदगी और घर की जिंदगी में फर्क होता है। जो एक्टर पिक्चर में जिंदगी जीते हैं उनके भी घर जाके देखो, नॉर्मल लाइफ अलग है। पिक्चरों वाली जिंदगी कोई जी सकता है क्या? तुम सोच के बताओ। तुम लोग भी यहां आके हवा में उड़ने लगते हो, कभी मीरा बनने लगते हो, कभी राधा बनने लगते हो। राधा के वो एपिसोड तुम्हारे सामने है जितना कृष्ण के सामने थी। रहती तो अपने घर में थी, कृष्ण जी से बड़ी थी एज में, उसका अपना घर परिवार था, वहां रहती थी वो।
और कभी उसने कृष्ण जी के आगे आके रोना नहीं रोया, मेरे घर में ये हो गया। गोपियों का फिर भी चक्कर पड़ा, कहीं उनके कुछ नुकसान हुए, कहीं कुछ, कहीं रोटियां बनाती रह गईं, कृष्ण के ध्यान में चली गईं। राधा के तो एक कंप्लेंट नहीं आई ऐसी ससुराल से, केयरफुल थी। ये भी एक पहलू है रियल लाइफ का। तुम्हारे सामने कितना आया, बस राधा ही कृष्ण की प्यारी है। राधा प्यारी इसलिए क्योंकि एक दिन भी भगवान का मुनि नीचे हुआ उसके कारण, कंप्लेंट नहीं आई उसके प्रेम के कारण, इसीलिए उसका प्रेम, उसकी भक्ति परवान चढ़ गए। विचार करने वाली बातें। अगर सब ऐसे ख्याली दुनिया में जीने लगे, बहुत मुश्किल हो जाएगी जिंदगी। ख्याली दुनिया नहीं है, प्रैक्टिकल ज्ञान माना प्रैक्टिकल, ज्ञानी की जिंदगी प्रैक्टिकल है एकदम। कहाँ क्या निर्णय लेना, कहाँ कैसे चलना, सब उसके पास समझ है। और दोनों तरफ बैलेंस करके चलता है कृष्ण, तभी कर्म योगेश्वर भी है। तुम नहीं है कर्म योगेश्वर, क्योंकि तुम एक साइड चलते हैं और बह जाते हैं। इधर तो आर्टिस्ट बनना, तो उस डिफरेंस को समझो। अपनी सुख बुद्धि तुम्हारी भक्ति मार्ग में भी बाधक है। अपनी सुख बुद्धि तुम्हें भगवान के नजदीक जाने में भी बाधक है। अपनी सुख बुद्धि मन मोड़ने में भी बाधक है। तुम्हारी सुख बुद्धि गुरु को शेप नहीं देने देती तुम्हारे जीवन को, अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। इसीलिए बी केयरफुल, समझदार बनो, सावधान बनो। और गुरु ने जो दिशा तुम्हारे लिए निर्धारित की, रामकृष्ण परमहंस जो लड़के रहते थे पास, उनको एक बात हमेशा बोलते थे, तुम्हारे जीवन के लिए जो दिशाएं मैंने निर्धारित की हैं उस पे चलो, अपनी बुद्धि के घोड़े मत दौड़ाओ बीच में। मैंने भी तो कोई दिशा निर्धारित की है तुम्हारे लिए, चलो उस पे। तुम्हारी बुद्धि हर जगह बीच में आ जाएगी ठुंगा मारने। मतलब एक बात को भी तुम एक बार में बोलो यस सर, ये काम आज नहीं करेंगे, कल करेंगे, थोड़े दिन बाद करेंगे, थोड़े साल बाद करेंगे, अभी क्यों नहीं? हाँ जी हाँ करने की आदत है नहीं, मन से सलाह करके। भगवान कुछ पूछते थे ना, हम लोग एक मिनट लगा दें फिर बोले हाँ जी, वो कहते थे सलाह कर ली मन से।
मन से सलाह कर ली, बोला और क्या, सोच लिया ना अंदर, मन ने कहा होगा हाँ कर दे। अब चाहे कुछ भी कारण सोच के मन ने कहा हाँ कर दे तो की, तो एकदम तपाक से हाँ तो नहीं की हमें। तो इसका मतलब तुम्हारी अपनी बुद्धि है अभी, तुम्हारा मन है, तुम्हारी सोच है, तो ये तो बीच में बाधक बनेंगे, ये तो मंजिल पर नहीं पहुँचने देंगे। तो सावधान रहना अपने घर में छिपे हुए गद्दारों से। ये गद्दार हैं तेरे घर में छिपे हुए, तेरा अहंकार, तेरी बुद्धि, तेरा मन, ये सब तेरे घर में छिपे हुए गद्दार हैं। इनसे बच के चलना तो मंजिल मिलेगी। ठीक है।